Hello everyone and welcome to my channel home cook secrets. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम आपको बनाना सिखाएंगे mooli ke patton ki bhurji किस प्रकार से बनाई जाती है। सबका अपना बनाने का तरीका यूँ तो अलग होता है। आज हमारी रेसिपी से इस सब्जी को ट्राई करें और हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो इसके नीचे लाइक का बटन क्लिक करना ना भूलें और साथ ही सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए mooli ke patton ki bhurji बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने आधा किलो mooli ली है। ये mooli को हमने आलू छीलने के चाकू से पील करके अच्छे से धो लिया है और ये पत्ते हमने अलग कर लिए हैं। इसे मैं आपको काट के बताऊंगी। गर्मियों में ये पत्ते एकदम पीले मिलते हैं और इन पत्तों में छेद होता है। छेद वाला पत्ता हमेशा कीड़ा लगा हुआ होता है, तो इन पत्तों में से भी हम छेद वाले पत्तों को अलग करके काट लेंगे। साथ में हमने लिया है एक बड़े साइज का पोटैटो, एक छोटा अदरक का टुकड़ा जिसे हमने घिस लिया है, एक तेज पत्ता, दो सूखी लाल मिर्चें, एक हरी मिर्च जिसे हमने लंबा काट लिया है। आप मिर्च इसमें अवॉइड कर सकते हैं अगर आप कम तीखा खाते हैं तो। साथ में हमने भुजी को छौंकने के लिए सरसों का तेल लिया है। आप रिफाइंड में भी बना सकते हैं, लेकिन सूखी सब्जियां सरसों के तेल में बहुत ही बढ़िया बनती है। एक बड़े आकार का प्याज जिसे हमने मीडियम साइज में काट लिया है। 2 से 3 पिंच हम हींग का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ हमने सभी मसाले डालने हैं, नमक, लाल मिर्ची और यहाँ जीरा, साथ में हमने काली मिर्ची और लौंग भी डालनी है, हल्दी, अमचूर और सूखा धनिया और गरम मसाला। तो चलिए mooli को काटना शुरू करते हैं। mooli को हम बीच में से लंबा चीरा लगाएंगे इस प्रकार से और इसको एक बार और चीरा लगाएंगे और अब इसे हम थोड़ा मोटा मोटा काट लेंगे। ज़्यादा बारीक नहीं काटेंगे क्योंकि हमें mooli को बॉईल करना है। इस प्रकार से mooli काट लेंगे। ये mooli हमारी कट चुकी है और अब हम पत्तों को काटना शुरू करेंगे। तो पत्तों को काटने के लिए हम हर टहनी में से पत्ता चेक कर लेंगे। किसी भी पत्ते में अगर छेद होगा तो हम उस पत्ते को अलग कर लेंगे। और क्योंकि ये सीजनल है और इसीलिए इसकी जो डंडियाँ होती हैं, स्टेम होती है, ये भी मीठी ही होती है, इसीलिए हम थोड़ा सा भाग स्टेम का अलग कर देंगे और इस प्रकार से पकड़ते हुए इसे बारीक करके काट लेंगे। अगर आप स्टेम ना यूज करना चाहें तो खाली पत्तों को लेकर भी आप भुर्जी बना सकते हैं। इस प्रकार से हम सभी पत्तों को काट लेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हम सभी पत्तों को और mooli को एक बार फिर से फ्रेश वाटर के नीचे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, mooli को हमने अच्छे से धो लिया है। अब हमने प्रेशर कुकर में 1.5 ग्लास पानी डाल दिया है और अगर आपके पास छोटा आलू है तो आप ऐसे ही डाल दें। ये आलू काफ़ी बड़ा है, मैं इसके 2 पीस करके इसे अच्छे से पानी में डिप कर दूंगी जिससे कि ये mooli के साथ ही बॉईल हो जाए। और अब हम इसमें 4 से 5 विसल लगवाएंगे। इसमें नमक हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे 5 विसल के बाद में चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने आलू को छील लिया है उबलने के बाद और यहाँ हमने mooli को भी ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद में हम mooli को हाथ में लेंगे और हल्के हाथ से प्रेस करते हुए बहुत ही हल्का निचोड़ेंगे जिससे इसका एक्सेस वाटर जो है ये निकल जाए।
इस प्रकार से हमें मूली को अलग करना है। ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे कि ये मूली के जो पीसेस हैं ये एकदम ही हलवा हो जाए। हमें बहुत ही हल्के हाथ से प्रेशर देते हुए इसको प्रेस करके अलग करना है। इस तरह से हम सभी मूली अलग करेंगे। और यहाँ मैंने आलू को भी छोटे छोटे टुकड़े में कर लिया है और अब हम इसे भुर्जी को बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। लगभग 3 टेबलस्पून ऑयल हमने इसमें डाल दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे 2 पिंच जितना हींग, तेजपत्ता, साबुत लाल मिर्च, हाफ टी स्पून जितना जीरा, 3-4 काली मिर्ची साबुत और 2 लौंग के पीसेस। इन सबको अच्छे से चला लेंगे। जीरा हमारा क्रैकल हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज डालना ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहें तो प्याज को अवॉइड कर सकते हैं और इसमें ऐड भी करना चाहें तो आप इसमें लहसुन भी डाल के इसे पका सकते हैं। ये प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे अदरक। यहीं पे हम इसमें डाल रहे हैं, स्वाद के अनुसार ही लाल मिर्च डालें क्योंकि हम इसमें हरी मिर्ची और लाल मिर्ची फ्लेक्स डाल रहे हैं। जितना तीखा आप खाना पसंद करें। यहाँ हम इसमें हाफ टी स्पून जितनी रेड चिली पाउडर डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। यहाँ हमने हाफ टी स्पून से थोड़ा ज़्यादा नमक डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर। इन सभी चीज़ों को प्याज के साथ में अच्छी तरह से मिलाते हुए लो फ्लेम के ऊपर भूनेंगे ताकि हमारे मसाले जो हैं ये जलने नहीं चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे हमारी हरी मिर्चें और साथ ही साथ मैं डालूंगी आलू। 1 चम्मच 1 टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला और हाफ टी स्पून जितना अमचूर पाउडर। इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स हम कर चुके हैं और यहाँ मैं आपको एडिशनल चीज़ बता रही हूँ, अगर आप भुर्जी में अच्छा कलर चाहते हैं तो यहाँ पे आप कश्मीरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत मामूली सी मैंने कश्मीरी मिर्च इसमें डाली है और ये डालते ही हम अपने मूली और उसके पत्ते डाल देंगे और सब चीज़ों को मिला के अच्छे से भून के 2 से 3 मिनट के लिए ढक के पकने देंगे, जिससे हमारे सभी मसाले मूली के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस भुर्जी बनके तैयार होती है। ये देखिए, अब हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए पकने देंगे और उसके बाद एक बार और अच्छी तरह से चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी चटपटी करारी बहुत ही टेस्टी मूली की भुजी बनकर के तैयार हो चुकी है। अब इसे सर्व करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी मैंने आपको मारवाड़ी स्टाइल में बताई है। हमारे यहाँ सभी राजस्थानी इसको अक्सर मूली के साथ आलू मिक्स करके बनाते हैं और अगर आप इसे बनाना चाहें तो बिल्कुल बिना आलू के और प्याज के भी बना सकते हैं, उतनी ही टेस्टी और डिलिशियस बन के तैयार होगी। अगर आपको हमारी ये mooli ki sabzi की रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और साथ ही इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक और अच्छे वीडियो के साथ में। Till then bye bye and keep in touch.